हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल मैं हो पृत्वी पटेट और आज हम करेंगे अब वेल इंड्रेस्टिंग रेमिडी कॉल रेनिंक्यूलस वल्वॉस यह रेमिडी क्लिनिकली बहुती ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसकी जो एट्ली केवलिकी है वो बहुती ज्यादा ही ज्याद के बन है तो फ्रेंट आज की वीडियो में हम देखेंगे कि यह रेमिडी को हम कौन सी क्लिनिकल कंडिशन में यूज कर सकते हैं तो चले फ्रेंट शुरू करते हैं प्रेंट प्रेंट प्रॉपर्टी है वो है इरिटेंट इसका जो मदर तिंचर है उसको एक्सटनली स्किंट पे हम जब अप्लाइ करते हैं तो बहुती सदा स्किंट को इरिटेट करता है और इसकी जो प्रॉपर्टी है वो आपको याद रखनी है जिसले हमको इसी हो जाएगी कि उसकी सिंटम्स रिमेंबर करने के लिए तो चलिए फ्रेंट हम देखते हैं उसके टार्गेट और तो फ्र हमारी बॉलिम है फर्स्ट इस मुकस मेंबरें जिसको अपने बचार्ट करते हैं मुकस मेंबरें जैसे मैं आपको बताया कि उसके इसे इसे जो पिक्चर बनता है वो पिक्चर बनता है है फिवरे का इत बॉलिए फिवरेंगा the leading remedy for the hair fever friends उसके जो सारे सिंटम्स हैं तो आपको याद रखना है next is sensation of the pressure at the root of the nose इस सेंटम्स एक और मेडिसीन में देखने को मिलता है वो है स्टिक्टा पलोनारी उसमें भी the pressure is felt on the root of the nose next is tickling and the crumbling sensation होगा posterior nerve of the nose में it is extending to the posterior nerve and desire to scratch that affected part similar medicine है यूफ्रेश्या, अल्यम सेपा, आर्सनिक और सिक्टा यह सारी लीडिंग रेमिडी है for the hair fever तो चलिए friends हम डिफ्रेंशेट करते हैं फटा फट की यह रेमिडिक हो हम कैसे डिफ्रेंशेट कर सकेंगे the first thing हम देखते है एलियम सेपा, friends एलियम सेपा का hair fever कैसा होगा what are the symptoms of hair fever in एलियम सेपा तो lacrimation होगा, discharge from the nose होगा but जो discharge from nose है वो बहुत ही जादा accurate होगा और the blind discharge from the eyes एक्जेक ओपोजिट होगा यूफ्रेश्या में यूफ्रेश्या में accurate discharge होगा from the eye and blind discharge होगा from the nose तो यह opposite है next is एलियम सेपा में बहुती सरा important कि symptom which are all aggravating towards the evening and aggravating from the warm room यह आपको यार रखना है and better in the open air in the alien सेपा प्रेश्या में एक को peculiar symptom मिलता है वो है sneezing when entering into the warm room यह picture बनाता है एलियम सेपा का next is यूफ्रेश्या में आपको बना है एंसल एपोजिटो एलियम सेपा और इवन यूफ्रेश्या में भी जो symptoms है एफीवर के वो aggravating towards the evening तो यह तीनों वैजिसिंग में जो है फीवर के symptoms होते है विच इस aggravated towards the evening वो आपको यार रखना है यूफ्रेश्या में अगे एक aggravated from the warmth and better in the cold तो यह picture बनाता है यूफ्रेश्या का next is arsenic प्रेंस arsenic is the leading remedy for the hay fever क्या symptoms होगे arsenic के तो arsenic में जो discharge है वो बहुत ही जादे accurate और excoriating और clear watery discharge होगा और severe burning pain होगा आर्सेनिक में better from hot application and most important continuous sneezing without the release and which is aggravated in the morning that is the picture of arsenic of hay fever अगें सिक्टा इस वेरी सिमिला है में तो है तो है तो क्या symptom अगें मैंने आपको बता है कि common symptom है sensation of a pressure in the root of the nose which is very important for the system और friend इसमें ऐसा symptom से जो बहुत ज़्यादा पिक्किवार है cataral headache which are appear before the discharge come यह बहुत ज़्यादा important patient कहेंगा सबसें जब भी हम पुछेंगे कि आपको complaint कैसे स्टार्ट हुई क्या होगा first आपको देन आप बताये मुझे तो वो patient को लेकर कि मुझे सबसे पहला cataral headache स्टार्ट हुआ धैन डिस्चार्ट स्टार्ट हुआ the remedy is stiqta next peculiar symptom for stiqta is patient is continuous blowing the nose but there is no discharges and patient is so much so sensitive to changes of the vigor it is aggravated when sudden change in the condition में अगर आपको ये दो फिक्वार स्टार्ट मिलते हैं what cataral headache appear before the discharges and patient is continuous blowing but there is a no discharges उस case में हम stiqta prescribed विकार सब्सक्राइब उसकी जो बहुत ही सब्सक्राइब के है बहुत सीरस मेंब्रेन वो क्या करेंगा it causing the inflammation leads to the effusion sedus effusion करेंगा specially in the pleura और peritonium क्या symptoms होगे individualistic symptoms it causing a pleuracy and pleurodenia फ्रिंस एक word है pleurodenia उसका meaning क्या होता है what is the meaning of pleurodenia फ्रिंस इवन आप student हो तुस एक्जामे के पूछा लाता है कि what is the meaning of pleurodenia तो आपको पता होना चाहिए कि it nothing but the intercostal neuralgia जो intercostal muscles है उसमें pain होता है that is the pleurodenia इस pain बहुत जदा characteristics pain है क्या है pain acute staving stitching and shooting type of pain is felt over the chest and patient sensation as if pressure or tightness across the chest यह symptoms क्यों आए because pleurodenia में यह common symptoms है patient को बहुत जदा tightness और pressure बादे feeling आएगी और इस aggravating when moving talking और टूपिं और taking the deep inspiration तब यह pain सारे aggravate होंगे next is adhesion which is left after the pneumonia or pleuracy बहुत साथ है पेशेंट है जिसको pneumonia हुआ अलोपेटिक मेडिसन गी effusion तो चला गरा but adhesion जो बाकी रे जाते है in the membranes of pleura तो उस case में patient को क्या होगा पता है patient की complaint क्या होगी उसमें होगा patient बोलेगा जब भी मैं deep inspiration करता हो deep breath लेता हो तो मुझे pain होता है chest that is the symptoms of adhesion which is left after pneumonia और pleuracy तो उस case में आप renunculus vulgos prescribe कर सकते हैं राइस बहुत ज़्याद इंपोर्टेंट रामीडी है next is create soreness below the nipple when taking the deep inspiration female होगी तो female और में पेशेंट मतारेगा कि मुझे nipple के pillow pain हो रहा है when I am taking a deep inspiration right तो यह सारे सिम्टम वो indicate करते है रेनेंफिलस bulgos और इस सिम्टम है कि patient में patient जब भी deep inspiration लेता है तो ऐसा भी हो सकता है कि pain पूरे chest में हो रहा है patient को रहा है तब भी हम renunculus vulgos prescribe कर सकते हैं और patient में जो pain आएगा वो is very much sensitive to exposure to cold air patient is very much sensitive to sudden change in the atmospheric weather यह भी बहुत जादा important है और यह सारे symptoms आएंगे elements from exposure to cold air तो friends आपको यह causation याद रथा है और यह सारे symptoms अगर आपको patient में मिले तो आप renunculus bulgos prescribe कर सकते हैं यह case of hydrothorates और fluency और friends even doctor Clark बनता ते ही even he prescribed this remedy in the case of diaphragmatis friends what is the diaphragmatis is the inflammation of diaphragmatis और यह सारे symptoms मिलते थे patient रहे पेशन जब भी deep inspiration करता था उसको pain होता था और pain इस एग्रावेटेश्ट फूपिंग, talking, coughing, moving और inspired यह सारे symptoms के basis पर उन्पोंने renunculus bulgos prescribed कि in a case of diaphragmatis और उनको बहुत जादा अच्छा लज़द लिया तो friends आपको यह सारे इंडिविजियल स्टी स्टम्स मैच करने हैं पेशन की compliance से हैं उसकी जो हम modality लेखते है कि उसकी जो modality है पेशन इस एग्रावेटेश्ट है फॉंग मैंज जैसे आपको बदाए कि sudden change in the atmosphere exposure to cold air from touch पेशन इस वेरी मुच sensitive to touch इसकी जो similar medicine है वो है एपीस और ग्रावनिया फ्रेंस एपीस और ग्रावनिया इनकेस और प्रिवरसी इस वेरी मच लीडिंग्रावनिया तो उसके है तो वो चेश को पकड़ लेगा इसा क्यों हो रहा है विकोज ब्रावनिया पेशन इस वेरी मच एग्रावेटेट फ्रॉम स्लाइटेस्ट मोशन और बेटल फ्रॉम प्रेशर और एक मोराल की बहुत ज़्यादा मारते जब भी ब्रावनिया का केस होगा तो पेशन जब सुएगा तो पेशन विच इस लाइं ऑन पेंफूल साइड गिव्स दा रिलिफ तो दा पेशन यह आपको नोट करना है और एक कि ऐसे ही सिंटम प्रावनिय का केस होगा झाल प्र ब्रावनिया तो प्रावनिया का किस विव्स द्यूंड उम और नहीं कbutतक्ते वर्डिग जोह ऐक मी समट्रोंज संहीं विपक कैस प्राव थी। पोट कम्लेंट मोंकी के माणड़न मां एक ट्डिधन ज 20 और मोहत्त टे ब्राइवनिया में बहुत है इस यूज पॉर्ड दरॉपसी द्रॉपसी द्रॉपसी का थी तो इसकी जो सीरस में बहुत साथा मार एफनिटी एक वुरसी और है तो उसमें पेशन्ट को डिफिकल्टी इन ब्रीधिं होगी तो पेशन्ट को इसा लगे लेकर जो मिरीज कर रहा हूं वो लास्ट ब्रीज इस वेरी मच इंडिविजियलिस्टिक सिम्टम पर एफेज यह बहुत ज़ादे इंपोर्टन है और क्या मिले आपको एफेज में पेशन्ट इस सेंसितिव तो तुट्च और हीड इतना दादर सांसितिव है हीड से बेटर फॉं दब को थर्स लेसनेस इस वेरी मार्ट इंप इस राइट नैक्स इस एपिस में अंगर आपको स्वेलिंग और आइलिड में आपको स्वेलिंग में अपको यह केस है अपिस का अपको पता शारा है केस है हम मैडिसल को डिफ्रेंचियट कर सकेंगे अपको टो डे इंडिविश्य इसुप्स जी स्वेंसल्स इसकी बहुत साहिए मार नाम reactions और ओपको तो जाalles M Elijah right yes and the whole area is fills like a bruise हिसी ने अगर कीटा है केशादा होगा right इस तरण का bruyze, sore neck feeling होगा in chest right और even this remedy is used for the costochondritis right best costochondritis क्या है तो इस the inflammation of the cartilage तो उसमें पेंट हो लेगा मुझे आपको बताएगा तो केसा बताएगा कि मुझे इंदर पेंग हो रहा है मतलब इच शोज विद टीप ऑफ द फिर यह उसके चारेकरिस्टिक रहती है पॉर दो पॉस्ट्राइट कर सकते हैं को इंपॉर्टन स्पीर आपको बताएगा कि उसका मुझे करते हैं एक्सेनली स्कींग पर इंदर फ्रेंट यह उसका बहुत सब्सक्राइब और विकेंट से स्पैसिक्पिक सेंटम से वेसिकुला टाइप ऑफ इरॉप्शन वेसिकुला टाइप ऑफ इरॉप्शन मोस्ली दो पेंडिशर देखने को मिलता है है हर्पिस जोस्टर और सेटेड़ इस पैंटिकर्स पैंटिकर्स इमें एक बहुत जब्सक्राइब क्या होगा तो हटुपिस ज़सर में जो वेसिकुला टाइप ऑफ इरॉप्शन है उसमें ब्लूइश करद देखने को मिलनेगा ब्लूप लुक लाइक बंस जो सर्फेस अजहां पर हर्पीस हो रखा है वहां हम जब हमको देखेंगे तू इसा लगएगा कि यह पूरा एरिया बंग होका रहा है इतना सब्सेट्पियर हर्पीस होगा पर रेनिक्यूलस पॉर रेनिक्यूलस बल्बोस इट हैस अमाज लोकेशन इट है तो आई के अरूंड होगा और जो चेस्ट पे होगा और एस्पेशली इन पॉर्स ऑफ दिन जैसे आपको पता है कि हर्पीस अकर इन दा पॉर्स ऑफ दिन जहां पे इसे नौ पास हो रखिये वहां पे वेस्टिवलर टाइप ऑफ इरॉप्शन होगे स्पेशली फॉर जाएं जाएं पास्त ब्लाइड नेस तो उसकेस में आप अगर अदिक बढ़वस प्रिस्क्राइब करें तो हम उसकी वेजन को डेपिनेटील पचा सकते हैं वहां नैक्सिस इक एग्रामिकेर फ्रॉं तर्ट जैसे मैं आपको पता है कि पेशिंट इस सो मच तो सांसिटिव तुछ और पॉल एंग नेट इस पैंपिश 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 बहुत जदा इस तुछ जाएंगे उसमें से पॉल्स मैंलिं डिस्चार्ज भूगा तुछ उसकेस में हम रैंपिश बल्बोर्स एप्लाई करेंगे आपको बहुत ज़ादा अच्छा रिजल्स मेनेगा जैसे इवन रैंपिश बल्बोर से जो पोस हर्पेटिक नियूराल किया होता है वो भी हम उसको आपन कर सकेंगे राइट नेस्ट एंपोर्टन पॉइंट इ सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें जो बहुत ही ज़ादा पेंफुल कॉंस आपको मिलते हैं तो उसकेस में आप रिज्टाइब कर सकेंगे राइट ये बहुत ज़्यादा मार सिंप्टम है की नोर सिंप्टम है मैंशन बाइट के लिए इंग दर्वर्टियामरी का अनिंस क आपको ये पत्ता होना चाहिए इवन जो स्टूडेंस से उसको एक्जाम में भी पुच्छा जाता है की पेंफुल कॉंस अगर आप एंडिक्रू लिप्स के आएंगे तो बहुत सहीं नहीं होगा तो आपको पढ़ना एंट लास मैं आपको एक और क्लिनिकल ब्रूस बताती क्या कंडिशन होगी अगर पेशन को आफ्टर आलकोहल के बाद ही कब होती है डिलियम प्रेमर्स होता है और एपिलेप्टिक फोर्म और सीजर्स आते हैं तो उसकेस में उसको एंडिडोट के लिए आप रिस्क्राब कर सकते हैं रनिंपिलस ब्रूस इतीज मेंचन भाइ एक अगर आपको इसा कोई केस मिलें तो आप यूज कर सकते हैं रनिंपिलस ब्रूस को एक और उसकी स्कीन में वह बहुत ज़्यादा पॉर्म है वह रस्टॉक्स में भी सेम मार्क वेस्टिवलर टाइप ऑफ एज़क्शन मिलते हैं तो फ्रेंस हम उसको केसे कर सकेंगे तो फ्रेंस रस्टॉक्स में क्या होगा रस्टॉक्स में जो मुडालिटी है वह बहुत ज़्यादा माख है पेशेट इस अग्रावाटिव फोल्ड वेदर दैंप वेदर आफ्टर ट्रेंचिंग इन रें बेटर फ्रॉम प्रेशर और रभी और वांस अप्लिके आपको इस उस विडियो प्लों सबस्क्राइब नहीं किया है 有 में आइक है 現在 men जाएब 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 ए लूएपधिए झाल